पंजाब और हरियाणा की सीमाओं Shambhu Border और खनौरी बॉर्डर पर किसान आंदोलन के आज 200 दिन हो गए हैं। किसान 13 फरवरी को आए थे, दिल्ली जाना चाहते थे मगर जा नहीं पाए। हरियाणा की तरफ से जो है ज़बरदस्त बैरिकेडिंग की गई है और ज़बरदस्त आंसू गैस के गोले उस वक्त दागे गए थे। किसान अब Shambhu Border और खनौरी बॉर्डर पर भी डट गए हैं और यहाँ Shambhu Border पे हम आपको दिखाते हैं कि अब भी हरियाणा की तरफ जो है तमाम बंदोबस्त जो हैं उसी तरीके से हैं। जो पुल है, दो पुल हैं ये जो पंजाब के तरफ जो है हरियाणा को जोड़ते हैं और इन पुलों से जो है अब तेरह फरवरी से पहले से तकरीबन तीन दिन पहले से ही यातायात बंद है और रैपिड एक्शन फोर्स के जवान हैं, हरियाणा पुलिस के जवान हैं और हरियाणा सरकार की तरफ से दोनों पुल पूरी तरह से बंद कर रखे गए हैं। आप देख सकते हैं सामने जो है रैपिड एक्शन फोर्स के जवान खड़े हैं, उनके पीछे जो है टेंट्स जो हैं लगा दिए गए हैं क्योंकि दो सौ दिन जो है यहाँ पे हो गए हैं इन जवानों को भी जो हरियाणा की तरफ से, हरियाणा सरकार की तरफ से डिप्लॉयमेंट जो है की गई है किसानों को दिल्ली की तरफ जाने से रोकने के लिए। तो किसान तेरह फरवरी को यहाँ पहुँचे थे, दिल्ली जाना चाहते हैं। एमएसपी को कानूनी अधिकार की मांग को लेकर जो है एमएसपी जो तय हो वो स्वामीनाथन कमीशन की रिपोर्ट के आधार पर हो, सी टू प्लस फिफ्टी परसेंट के फॉर्मूले के आधार पर तय हो। और दूसरा पुल जो है आप देख रहे हैं वहाँ भी रैपिड एक्शन फोर्स के जवान तैनात हैं, उसके पीछे जो है हरियाणा की तरफ कंटेनर्स लगाए गए हैं, वाटर कैनन्स लगाए गए हैं। तो तमाम बंदोबस्त अब भी हरियाणा सरकार की तरफ से एज इट इज़ है। हालांकि Shambhu Border को खोलने का जो मामला है वो सुप्रीम कोर्ट भी पहुंचा है, उस पर भी सुनवाई जो है हो रही है, चल रही है। तो फिलहाल किसान आज 200 दिन जो हैं उसको ऑब्जर्व कर रहे हैं यहाँ पे Shambhu Border पे और खनौरी बॉर्डर पे, और हज़ारों किसान जो हैं आज इकट्ठा हो रहे हैं यहाँ पे जो है जो 200 दिन इनके आंदोलन के हुए हैं। और किसान नेता कह रहे हैं कि हम लंबे आंदोलन के लिए भी तैयार हैं अगर इससे भी लंबा आंदोलन खींचता है, पर यह भी कह रहे हैं कि सरकार जो है बातचीत से जो है उनकी मांगों का हल निकाले। तो फिलहाल आज 200 दिन Shambhu Border और खनौरी बॉर्डर पर किसानों के आंदोलन को हो गए हैं। कैमरा पर्सन अमित शर्मा के साथ Sachin Kumar, ABP News, Shambhu border, Patiala.
For exclusive and insightful videos, subscribe to our new channel ABP Live Premium.